Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम class-12 की हिंदी में जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित श्रद्धा-मनु का अध्ययन करेंगे। श्रद्धा-मनु जो है ये जयशंकर प्रसाद जी के काव्य ग्रंथ कामायनी से लिया गया है। जयशंकर प्रसाद जी ने कामायनी में जब देव संस्कृति का विनाश हो जाता है तो उसके बाद जो विकसित होने वाली मानव संस्कृति होती है, मानवता होती है, इसकी मनोवैज्ञानिक कहानी को प्रस्तुत किया है। तो इसमें श्रद्धा और मनु हमारे पास दो पात्र हैं। इसमें श्रद्धा जो है वो मनु से उसका परिचय पूछती है और इसमें मनु श्रद्धा के आकर्षण का वर्णन किया गया है और अंतिम भाग में श्रद्धा जो है मनु को मानव मूल्य का संदेश देती है। तो चलिए इसका अध्ययन करते हैं। श्रद्धा मनु से उसका परिचय पूछते हुए कहती है, कौन तुम संतृत जलनिधि तीर, तरंगों से फेंकी मणि एक। कौन तुम, श्रद्धा कहती है कि तुम कौन हो। संतृत जलनिधि तीर, जलनिधि मीन्स होता है समुद्र, तीर माने किनारे, संतृत इस संसार के समुद्र के किनारे, तरंगों से फेंकी मणि एक, जिस प्रकार से समुद्र में जो तरंगे होती हैं, लहरें होती हैं, ये मणियों को किनारे फेंक देती हैं, उसी प्रकार से श्रद्धा मनु से पूछती है कि तुम इस समुद्र के किनारे कौन हो। कर रहे निर्जन का चुपचाप, निर्जन जहाँ पर व्यक्ति ना हो, चुपचाप मीन्स होता है शांत बैठे रहना, तो तुम इस निर्जन स्थान पर शांत बैठे हुए कौन हो। प्रभा की धारा से अभिषेक, जो अपनी प्रभा की धारा, अपनी ओज की धारा से कर रहे अभिषेक, अभिषेक मीन्स होता है अलौकिक करना या फिर प्रकाशित करना। तो तुम अपनी ओज यानी कि आभा की जो धारा है उससे इस संस्कृत जलनिधि तीर समुद्र के तट के किनारे को तुम मणियों के समान इसे सुशोभित कर रहे हो। तो श्रद्धा मनु से कहती है कि तुम कौन हो। जिस प्रकार से सागर की लहरें अपनी तरंगों से मणियों को किनारे फेंक देती हैं, उसी प्रकार से संसार रूपी सागर की लहरों द्वारा इस निर्जन स्थान पर फेंके हुए मणियों के समान तुम कौन हो। तुम चुपचाप बैठकर अपनी आभा से उसी प्रकार इसको सुशोभित कर रहे हो जैसे कि सागर के तट पर पड़ी हुई मणियाँ उसके निर्जन तट को आलोकित करती हैं। तो मीन्स कहने का मतलब ये है कि जिस प्रकार से समुद्र के निर्जन स्थान पर, क्योंकि समुद्र का तट क्या होता है, निर्जन होता है, तो वहाँ पर जो पड़ी हुई मणियाँ होती हैं उस निर्जन स्थान को सुशोभित कर रही होती हैं, उसी प्रकार से इस संसार रूपी समुद्र से फेंके गए मणियों के समान तुम कौन हो, ये श्रद्धा पूछती है मनु से। श्रद्धा मनु से कहती है, मधुर विश्रांत और एकांत जगत का सुलझा हुआ रहस्य, एक करुणामय सुंदर मौन और चंचल मन का आलस्य। मधुर विश्रांत और एकांत, विश्रांत मीन्स होता है थका हुआ, एकांत मीन्स होता है नीरवता से परिपूर्ण, यानी एकांत अकेला होना। तो श्रद्धा मनु से कहती है कि हे अपरिचित, तुम मधुरता, थकावट और नीरवता से परिपूर्ण हो। जगत का सुलझा हुआ रहस्य, जगत संसार का, तुम इस संसार के एक सुलझे हुए रहस्य हो। क्योंकि जो मनु है वो श्रद्धा के लिए अपरिचित है, फिर भी यहाँ पर श्रद्धा कहती है कि तुम इस संसार के एक सुलझे हुए रहस्य प्रतीत होते हो, यानी कि तुम्हारे हाव भाव को देख करके ऐसा लगता है कि मैं तुमसे परिचित हूँ। एक करुणामय सुंदर मौन, तुम्हारा जो सुंदर और मौन रूप है वो करुणामय है, यानी कि करुणा से भरा हुआ है। और चंचल मन का आलस्य, और चंचल मन का आलस्य, और तुमने अपने इस चंचल मन में आलस्य धारण कर लिया है। तो इन पंक्तियों में श्रद्धा मनुष्य कहती है कि हे अपरिचित, तुम मुझे मधुरता, थकावट और नीरवता से परिपूर्ण लगते हो। इस संसार के एक सुलझे हुए रहस्य की भांति प्रतीत हो रहे हो। तुम्हारा सुंदर और जो मौन रूप है वो करुणा से परिपूर्ण है और तुम्हारे चंचल मन ने आलस्य को धारण कर लिया है। सुना यह मनु ने मधु गुंजार, मधुकरी का सा जब सानंद, किए मुख नीचा कमल समान, प्रथम कवि का ज्यों सुंदर छंद। सुना यह मनु ने मधु गुंजार, मधु मीन्स होता है मीठा, गुंजार मीन्स होता है ध्वनि को। तो जब मनु इस सुंदर ध्वनि को, मीठे ध्वनि को सुनता है, श्रद्धा के इन शब्दों को सुनता है, मधुकरी का सा जब सानंद, मधुकरी मीन्स होता है भ्रमरी, भौरे की भ्रमरी, तो भ्रमरी का सा, सा मतलब समान, जब सानंद आनंद। जब मनु श्रद्धा के इन भ्रमरी के समान आनंद देने वाले शब्दों को सुनता है तो वह श्रद्धा को देखता है कि ये मुख नीचा कमल समान प्रथम कवि का ज्यों सुंदर छंद, कि ये मुख नीचा कमल समान, तो जिस प्रकार से कमल का जो फूल होता है वो नीचे झुक जाता है, उसी प्रकार से लज्जा के कारण श्रद्धा अपना सिर नीचे झुका लेती है। तो जब मनु उसे देखता है तो वह अपना सिर नीचे किए रहती है। प्रथम कवि का जो सुंदर छंद, जैसे कि कोई कवि अपनी प्रथम रचना को पढ़ रहा हो। तो मनु ने जब श्रद्धा की भंवरी रूपी गुंजार को सुना तो वह आनंद से परिपूर्ण हो गया और मनु ने श्रद्धा की ओर देखा तो वह कमल के समान मुख नीचे किए हुए खड़ी थी, जिसे देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे जो कवि है उसकी कोई प्रथम रचना की वह छंद पढ़ रहा हो। एक झटका सा लगा सहर्ष, निरखने लगे लुटे से कौन, गा रहा यह सुंदर संगीत, कुतूहल रह न सका फिर मौन। एक झटका, झटका मीन्स झटका सा, लगा, सहर्ष मीन्स होता है प्रसन्नता के साथ में, निरखने लगे, निरखने का अर्थ होता है देखने लगना। लुटे से जैसे कोई व्यक्ति लुटा हो, लुटा पिटा हो एकदम से, तो उसे पता ही न चल रहा हो कि क्या सामने चल रहा है। तो श्रद्धा के कमल के समान मुख को नीचा झुका हुआ देख करके मनु को एक झटका सा, प्रसन्नता के साथ ही एक झटका सा लगता है कि इस निर्जन स्थान पर कोई तो है। वह उसे लुटे पिटे के समान मीन्स होगा यहाँ पर बेसुध होकर, तो वह श्रद्धा को बेसुध होकर के देखने लगता है। गा रहा यह सुंदर संगीत, मनु सोचता है कि यह सुंदर जो संगीत है इसे कौन गा रहा है। कुतूहल रह न सका फिर मौन, और फिर वह मौन नहीं रह पाता है। तो यह सुंदर संगीत कौन गा रहा है, उसके मन में यह जानने की जिज्ञासा आ जाती है और तब वह इस सुंदर दृश्य को देखने के लिए मौन नहीं रह पाता है, यानी कि शांत नहीं रह पाता है। और देखा वह सुंदर दृश्य, नयन का इंद्रजाल अभिराम, कुसुम वैभव में लता समान चंद्रिका से लिपटा घनश्याम। और देखा वह सुंदर दृश्य, मनु जब उस सुंदर दृश्य को देखता है यानी कि श्रद्धा को अपने सामने देखता है, नयन का इंद्रजाल अभिराम, अभिराम मीन्स होता है सुंदर, इंद्रजाल मीन्स होता है जादू एक तरफ से। तो जो श्रद्धा को देख करके मनु को ऐसा लगता है कि यह उसकी आंखों का कोई सुंदर जादू है, स्वप्न है। कुसुम वैभव में लता समान चंद्रिका से लिपटा घनश्याम, तो श्रद्धा को देख करके मनु को ऐसा प्रतीत होता है जैसे कुसुम वैभव में लता समान, कुसुम मीन्स होता है फूल, वैभव सुंदरता में लता के समान, यानी कि श्रद्धा का शरीर उन्हें फूलों से लदी हुई लताओं के समान शोभायमान प्रतीत होता है। चंद्रिका से लिपटा घनश्याम, और श्रद्धा को देख करके ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे चंद्रिका से लिपटा हो घनश्याम जो बादल का टुकड़ा है, जैसे कि चांद की चांदनी से कोई बादल का टुकड़ा लिपटा हुआ हो। हृदय की अनुकृति बाह उदार एक लंबी काया उन्मुक्त, मधुपवन क्रीड़ित ज्यों शिशुसाल सुशोभित हो सौरभ संयुक्त। हृदय की अनुकृति बनावट बाह बाहर से उदार उदार प्रतीत होती है। एक लंबी काया, काया मीन्स होता है शरीर, उन्मुक्त जो प्रफुल्लित हो रहा हो। तो कह रहे हैं कि श्रद्धा का जो शरीर है वो बाहर से यानी बाहर से देखने पर उदार है, तो इसी प्रकार उसका हृदय भी उदार ही होगा। एक लंबी काया उन्मुक्त, जो श्रद्धा का शरीर है वो लंबा है, यानी कि कहने का तात्पर्य है बड़ा है, तो उसी प्रकार से उसका हृदय भी बड़ा होगा। मधुपवन कीड़ित ज्यों शिशुसाल, जिसे देखकर श्रद्धा के शरीर की काया को देखकर ऐसा प्रतीत होता है। मधुपवन क्रीड़ित ज्यों शिशुसाल, शिशु सौल, शिशु का जो छोटा सा वृक्ष होता है उसकी बात की जा रही है। मधुपवन यानी कि मीठी मधुर हवा चलने पर क्रीड़ित मीन्स होता है खेल रहा हो, सुशोभित हो सौरभ संयुक्त, सौरभ मीन्स होता है सुगंध के साथ में सुशोभित शोभायमान हो रहा हो। तो श्रद्धा के शरीर इस प्रकार से कंपयमान है, कांप रहा है कि जिसे देखकर ऐसा लगता है कि साल का कोई छोटा सा वृक्ष है जो हवा के चलने से हिल रहा है और सुगंध के साथ में सुशोभित हो रहा है। मृषण गंधार देश के नील रोम वाले मेषों के चर्म, ढक रहे थे उसका वपुकांत बन रहा था वह कोमल वर्म। मृषण गंधार, गंधार एक देश का नाम है कि नील का मतलब नीले, रोम वाले यानी कि रोए वाले, मेष मीस होता है भेड़ों के चर्म माने शरीर से। तो इन पंक्तियों में श्रद्धा के बाह्य शरीर का वर्णन किया गया है और उसके वस्त्रों का वर्णन किया गया है। गंधार देश के जो नीले रोए वाले भेड़ों के चर्म के समान ही चिकना चमकदार वस्त्र श्रद्धा ने धारण कर रखा था। मृषण गंधार देश के नील, जो गंधार देश के नीले रोए वाले जो भैंस होते हैं इनके शरीर के समान चिकने वस्त्र श्रद्धा ने धारण कर रखे थे। ढक रहे उसका वपुकांत, जो ढक रहे थे आवरण के रूप में बनाए हुए थे, धारण कर रखे थे वे, उसका वपुकांत, वपुकांत शरीर को, तो जो श्रद्धा के शरीर को ढक रहे थे, बन रहा था वह कोमल वर्म, यानी सिर्फ ढक ही नहीं रहे थे, बन रहा था वह कोमल वर्म। वर्म मीन्स होता है कवच। तो श्रद्धा के जो वस्त्र थे वे सिर्फ उसके शरीर को ही नहीं ढक रहे थे, वरन वे सुरक्षा कवच भी बनाए हुए थे, श्रद्धा के कोमल अंगों की सुरक्षा भी कर रहे थे। यहाँ पर कवि बताते हैं कि श्रद्धा के वस्त्रों को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि उसने नीले रोए वाले जो भेष होते हैं उनके समान ही चिकने वस्त्रों को धारण कर रखा है और उसके वस्त्र जो हैं उसे देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि वे सिर्फ श्रद्धा के शरीर को ढक ही नहीं रहे थे बल्कि उन्हें एक सुरक्षा कवच भी प्रदान कर रहे थे। नील परिधान बीच सुकुमार खुल रहा मृदुल अधखुला अंग, खिला हो ज्यो बिजली का फूल मेघ बन बीच गुलाबी रंग। ये कई बार बोर्ड पेपर में पूछा गया है। नील परिधान, परिधान मीन्स होता है वस्त्रों के बीच में, सुकुमार अत्यधिक कोमल, सुकुमार मीन्स होता है कोमल, तो नील परिधान यानी नीले वस्त्रों के बीच में, सुकुमार यानी कि अत्यधिक कोमल, खुल रहा मृदुल अधखुला अंग, जो श्रद्धा का अधखुला आधा खुला हुआ जो मृदुल कोमल जो अंग है वो दिखाई दे रहा है। तो नीले वस्त्रों के बीच में कहीं कहीं से श्रद्धा का आधा खुला हुआ अंग दिखाई दे रहा था। खिला हो ज्यो बिजली का फूल मेघ बन बीच गुलाबी रंग। तो श्रद्धा के अधखुले अंग को देख करके ऐसा प्रतीत होता है खिला हो ज्यो बिजली का फूल, जैसे कि कोई बिजली का फूल खिला हो। मेघ वन, वन मीन्स होता है उपवन के बीच में गुलाबी रंग का, मेघ मीन्स होता है बादलों के। तो श्रद्धा के कोमल शरीर को देख करके ऐसा प्रतीत होता है कि बादलों के, बादल रूपी वनों के बीच में कोई बिजली का जो गुलाबी रंग का फूल है वो खिला हुआ है। तो फिर से देखते हैं इसको। नील परिधान बीच सुकुमार खुल रहा मृदुल अधखुला अंग। नीले वस्त्रों के बीच में श्रद्धा का जो कोमल अंग है वो आधा खुला हुआ दिखाई दे रहा है, जिसे देखकर ऐसा प्रतीत होता है खिल रहा हो ज्यों बिजली का फूल मेघ बन बीच गुलाबी रंग। मेघ बन ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जैसे बादलों के बीच में गुलाबी रंग का कोई बिजली का फूल खिला हुआ हो। ओह वह मुख पश्चिम के व्योम बीच जब घिरते हो घनश्याम, अरुण रवि मंडल उनको भेद दिखाई देता हो छविधाम। ओह, वह मुख, श्रद्धा के मुख की यहाँ पर सुंदरता का वर्णन किया गया है। पश्चिम के व्योम, व्योम मीन्स होता है आकाश के बीच में जब घिरते हो घनश्याम यानी कि बादल, तो पश्चिम के आकाश को जैसे बादलों ने घेर रखा है ऐसा प्रतीत होता है श्रद्धा के मुख को देख करके, क्योंकि उसके मुख पर यहाँ पर घनश्याम का अर्थ दो रूपों में लिया जाएगा। जब हम व्योम का अर्थ आकाश से लेंगे तो घनश्याम को हम लोग बादल बोलेंगे। जब हम श्रद्धा के मुख की वर्णन करेंगे तो व्योम मीन्स उसके चेहरे को हम लोग कहेंगे और घनश्याम मीन्स उसके बालों की लटों को। तो पश्चिम में जो आकाश को देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जैसे उसे बादलों ने घेर रखा है, उसी प्रकार से श्रद्धा के मुख की सुंदरता को देख करके ऐसा प्रतीत होता है कि उसके बालों की लटों ने उसे घेर रखा है। इस श्रद्धा के सुंदर कांतिमान मुख पर काली बालों की लटों को लटकती हुई देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे पश्चिम दिशा में काले बादल घिरे हुए हों और अरुण रवि मंडल उनको भेद, अरुण रवि लाल रंग का जो सूर्य है वो उनको भेद करके पार करके दिखाई देता हो छविधाम। छविधाम मीन्स होता है सुशोभित होना, कि वह आकाश में सुशोभित हो रहा हो। जैसे कि लाल रंग का सूर्य जो है उन बादलों को घेर करके आकाश में शोभायमान हो रहा हो, उसी प्रकार श्रद्धा का मुख उनकी बालों की लटों के बीच में शोभायमान हो रहा है। घिर रहे थे घुंघराले बाल अंश अवलंबित मुख के पास, नील घन सावक से सुकुमार सुधा भरने को विधु के पास। रहे थे, घिर रहे का मतलब लटक रहे थे, घुंघराले बाल जो घुंघराले बाल थे। अंश अवलंबित मुख के पास, अंश मीन्स होता है कंधे पर अवलंबित लटके हुए थे मुख के पास में ही। तो श्रद्धा के जो घुंघराले बाल हैं वे उसके कंधों पर उसके मुख के पास में ही लटक रहे थे, जिन्हें देखकर ऐसा प्रतीत होता है नील घन सावक से सुकुमार। कुमार मीन्स होता है कोमल, नील घन, घन मीन्स होता है बादलों का, सावक मीन्स होता है छोटे के लिए। तो यहाँ पर हम लोग बादल का छोटा टुकड़ा कहेंगे, नील नीले रंग का। तो जैसे कि नीले रंग का कोई बादल का टुकड़ा जो है वो कोमल, सुधा भरने को विधु के पास, विधु माने होता है समुद्र के पास, सुधा भरने के लिए, सुधा लेने के लिए समुद्र के तल को स्पर्श करने का प्रयास कर रहा है। तो श्रद्धा के मुख के पास उसके कंधों पर लटकते हुए घुंघराले बालों को देख करके ऐसा प्रतीत होता है कि नीले बादल का कोई टुकड़ा अमृत को पीने के लिए या भरने के लिए सागर को छूने का प्रयास कर रहा है। और मुख पर वह मुस्कान रक्त किसलय पर ले विश्राम, अरुण की एक किरण अम्लान अधिक अलसाई हो अभिराम। और मुख पर वह मुस्कान, मुस्कान मीन्स होता है मुस्कुराहट, मोहक। तो और श्रद्धा के मुख पर वह जो मोहक मुस्कान है उसे देखकर ऐसा प्रतीत होता है रक्त किसलय पर ले विश्राम, रक्त लाल रंग के, किसलय मीन्स होता है कोपल, एक प्रकार से कली कह सकते हैं। ले विश्राम, विश्राम मीन्स होता है आराम करना, कि जैसे श्रद्धा के मुख की मुस्कान को देख करके ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जैसे अरुण की एक किरण अमिलान, अरुण सूर्य की जो कोई किरण है वो अम्लान थकावट के कारण अधिक अलसाई हो अभिराम। अभिराम मीन्स होता है सुंदरता से भरपूर, अलसाई आलस के कारण रक्त किसलय पर ले विश्राम यानी कोपल कली पर विश्राम कर रही है। तो श्रद्धा के मुख की मोहक मुस्कान को देख करके ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे लाल रंग की नवीन कली पर सूर्य की जो अलसाई सी किरणें हैं वे विश्राम कर रही हैं। कहा मनु ने नभ धरणी बीच बना जीवन रहस्य निरुपाय, एक उल्का सा जलता भ्रांत शून्य में फिरता है निसहाय। तो श्रद्धा के द्वारा बार बार मनु का परिचय पूछने पर मनु कहते हैं कि कहा मनु ने नभ धरणी बीच, यानी कि मनु कहते हैं कि नभ आकाश, धरणी मीन्स धरती, कि धरती और आकाश के बीच में बना जीवन रहस्य निरुपाय, निरुपाय मीन्स जिसका कोई उपाय न हो। तो मनु कहते हैं कि धरती और आकाश के बीच में मेरा जो जीवन है वो एक पहेली बना हुआ है, रहस्य बना हुआ है, जिसका कोई उपाय नहीं है। एक उल्का सा जलता भ्रांत, उल्का सा मीन्स होता है एक टूटा हुआ तारा, भ्रांत जल रहा हो, भटक रहा हो, शून्य में यानी कि अंतरिक्ष में, आकाश में फिरता है, घूम रहा है। असहाय मीन्स होता है निसहाय होकर के। तो जिस प्रकार से आकाश में जो टूटा हुआ तारा होता है वो सुनसान स्थान में यानी कि अंतरिक्ष में निसहाय होकर के भटकता रहता है, उसी प्रकार आकाश और पृथ्वी के बीच में मेरा जो जीवन है ये रहस्यमयी है और मैं इस संसार में भटक रहा हूँ। के आगे की पंक्तियों का अध्ययन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो चलिए इसका काव्यगत सौंदर्य देखते हैं। भाषा है इसमें संस्कृतनिष्ठ खड़ी बोली, शैली है प्रबंधात्मक, रस की बात करें तो श्रृंगार रस का प्रयोग किया गया है, गुण है माधुर्य, अलंकार इसमें प्रयोग हुआ है अनुप्रास, उपमा, रूपक। Thank you.